उनका जबाब में लगता है कि अम्मू कास्मीर में राम रज्य पतिष्टा हो चुके हैं मेरा सवाल ये है हम उमिशाजी है यह उनसे जानना चाहते हैं इसी साधन में आपने हमें वादा किया था कि जल्द से जल्द कास्मीर की हाला समन्न हो जाएगी खर्ण्ध की मानक डंड क्या है मुझे पता नहीं नौनमाल सी की परामिटर क्या है तेडर कहते हैं का सजार प्रूपिया हमें घटा हो गये हम दासाजार प्रूपिया देख पुछे दीजिए और ने का ज़रा बता दे ना पुछे दिए सब्सक्राइब को जाने के जज़त नहीं है अब पैसा की नॉर्मल्टी आ गए नॉर्मल्टी आज बहुत नॉर्मल्टी है हमारा पोलिस अच्छे काम करें कि नॉर्मल्टी कब आएगा और हुआ सब्सक्राइब के लीडर हिदा सब्सक्राइब उनको कब छोड़ा जाएगा और आज तक कितने लोगों को आपके हैं यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब माने अध्यक्जी जहां तक जम्मु काश्मिर की जनता और विशेश कर घाटी की जनता है पूरी तरह से स्थिती नॉर्मल है कॉंग्रेस की सिटी मैं नॉर्मल नहीं कर सकते हैं क्योंकि उन्होंने यहां भासन किये थे कि 370 हटने के बाद रख्तपात हो जाएगा खुन की नद्या बह जाएगी सालों सालों तक कर्फ्यू नहीं उठा पाएंगे कुछ नहीं हुआ माने वह एक भी गोली नहीं चली एक भी जगे पे गोली से किसी भी व्यक्तिकी मृत्य अब लूश्यिए नई हुए मैं बताता हूं कि शन्जी ने इतनी सारी चीजे बताएगे परिक्सा के अंदर 99.5% उपस्ति ये जवाब देने दिजेए अध्यक्ति ठीक नहीं है माने डायशे प्लिएधिक यह ठीक नहीं है तो फिर दीख मानें आपको जवाप दे रहे ना आपने पूझे ना आप प्रशन को दे रहे हैं आप प्रशन पूझे आप प्रशन काल में आप प्रशन पूझे बाशन मत दे पूरा इननोंने कहा इनोंने और श्यि Culkin की स्वास्टी सवास्ता की सिंता अच्छेसे हो रही है वो नॉर्मल परिष्थी दिन नहीं है बच्चे एक्जाम दे रहे हैं वो नॉर्मल परिष्थी दिन नहीं मानते हैं आप कोड के अंदर इनको बिठा दीजी आप ये पज़ती नहीं है ख़त अगर बात करने की अगर आपको कोई सवाल का जवाब देना है तो पूष्थे क्यों हो भई वही दे रहा हूँ नॉर्मल स्थिक आई भी जरा जहीं रखे अधीर अंजन जी मानते हैं कि बच्चे एक्जाम दे रहे हैं वो नॉर्मल सीजी नहीं है 99.5% बच्चों ने एक्जाम दे लिए मानेवार अगर इसकी प्रकार से बात करना है तो आप या तो मुझे रख्षान दीजे या तो मैं जवाब लिए आपका रिकॉर्ड मेरान का रिकॉर्ड नहीं होगा मानेवार आपको उनको यह वीपक यह पॉंग्रेस पार्टी के नेता है इसके लिए कोई स्पेशल प्रिविलेज उनको नहीं मिलता है मेरे जवाब के बीच में खड़े हो जाते हैं हर बार यह पद्धती ठीक नहीं आपने उनको बसाना चाहिए मानेवार 99.5% बत्चों ने एक्जाम दिया है वो उनको ठीक नहीं लगता है सिर्फ स्रीनेगर में साथ लाग साथ लाग से ज्यादा ओपीडी के पिसंट आए वो ठीक नहीं लगता है सारे ठानों में से कर्फ्यू हटा लिया यह नॉर्मल नहीं लगता है सारे ठानों में से 144 हटा लिगई वो नॉर्मल नहीं लगता है पूलीस पायरिंग से एक भी गोली नहीं हुई वो भी नॉर्मल नहीं रगता है सामानिय परिसिती की व्याक्या दिरण जन्जी कि यह है कि पॉलिटिकल परिसिती कब शुरूब प्लीज माने सदेशे प्लीज माने सदेशे आपका कोई नोटेट नहीं होगा मानेवर मैं यहां पर सवाल का जवाब खड़ा होने के लिए खड़ा हुआ तब मैं मानता था कि जम्मू कस्मिर की जन्टा की कोई चिलता करेगा खैट उन्होंने पॉलिटिकल एक्टिविटी की चिलता की इसमें भी बताऊ सारे पंचायत के चुनाव नरेंद्र मोधी सरकार की पहली सम में 40,000 सर्बंच के चुनाव हमें समापते हैं जो आज तक नहीं किये गए सालों सालों तक इनके सासन में नहीं हुए इसके बाद में तालू का पंचायत की सिटों के फिर माने सद्ज है माने सद्ज है आप कॉंग्रेश के दल के नेता है माने सद्ज है आप तोड़ी पुटिष्टा बना गया रखो ऐसे क्या करते हो एक मिट माने गरमनती जी एक मिट आप कॉंग्रेश सद्ज दल के सद्ज में नेता है करीमा बनागे रखो आपने प्रश्ट पूझा वाने गरमती जवाब दे रहे हैं माने वर इसके बाद में ब्लॉग के चुना हुए सारे के सारे तैसिल पंचाय ब्लॉग के चुनाव सांती से हुए लगबग लगबग 95% से ज़्यादा वोटिंग हुई है कहीं पर भी हिंसान है ये पॉलिटिकल नहीं है क्या ये भी पॉलिटिकल है और जहां तक रादनितिक नेताओं का जैल में रहने का सवाल है मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि हमें किसी को भी एक दिन ज्यादा जैल में रखने की जरूरत नहीं है ना इच्छा भी जब वहां का प्रसाशन नेरय करेगा तब उनकी रहाई हो जाएगी और इसमें अरे सुनो आप सुनो ना आप सुनो अब इतना जोर जोर से बोल रहे हैं अभी यह सब पांच महिने छे महिने से जैल में हैं भारुक अब्दुल्ला के पिता सेख अब्दुल्ला को कॉंग्रेस पार्टी ने साब 11 साल तक जैल में रखा दा 11 साल तक रखा दा क्रीमती इंदिरा गांधी प्रदान मनते थी मगर हम उनके नक्से पर नक्से कदम पर चलना नहीं चाते जैसे ही प्रसाशन उचीत मानेगा उचको छोड़ देगा हमारी कोई इंटर्फिरेंस नहीं होगी और यह आपका कल्चर है कि प्रसाशन को यहां से फौन करकर इंटर्फिरेंस करना हम नहीं करते हैं जब प्रसाशन जब कहेगा उनको उचीस परिश्टिती लगी तब होगा और मेरा सभी सदस्यों से इतना कहना है कि एक कुछ नेता जो जैल में हूं की चिंता सब ने करी जाए वो भी करें मैं भी कर रहा हूं मगर ज्यादा चिंता घाटी के जंता की करकर अगर आप सवाल भूत्ते तो घाटी की जंता को लगता कि कॉंग्रेस पार्टी हमारी भी चिंता कर रही है सिर्फ पोलिटिकल एक्टिविटी की चिंता नहीं कर रहा हूं क्यूशा नमबर 3053 एक नाज चिंदे